Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे हैं। Welcome to my channel Dream Maths and 95 plus की तैयारी हमारी चल रही है, बहुत अच्छे से हमने स्कोर करना है। अब देखो आज हम क्या करने वाले हैं क्लास में, बिल्कुल अच्छे से real numbers के जितने टॉपिक्स के हैं सबको रिवाइज करेंगे। बस रिवाइज वो तो हमने चैप्टर कंप्लीट कर लिया, हम साथ साथ past year questions भी करेंगे कि हम इतने सारे टॉपिक्स पढ़ रहे हैं, इसमें से क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है एग्जाम में, बहुत ईजिली कर पाएंगे। देखो कैसे, मैं आपको जैसे लेमा समझाऊंगी एंड लेमा से भी क्वेश्चन आ रखा है 2020 में, फिर हम ये करेंगे। फिर उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक करेंगे एल्गो, एंड एल्गो से भी क्वेश्चन आ रखा है 2020 में, फिर ये करेंगे। इससे क्या होगा, हमारे साथ साथ टॉपिक भी रिवाइज होगा एंड क्वेश्चंस भी करते चलेंगे। करें स्टार्ट फिर आज की क्लास। बहुत मस्त क्वेश्चंस हैं आज, बहुत easily just take out your notebooks और देखो आपको कितना आता है कि आप प्रीवियस ईयर का जो लेवल है उसको टच कर पा रहे हो। पढ़ना तो ठीक है, क्या आपसे क्वेश्चंस हो पा रहे हैं? चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। बहुत ईजी क्वेश्चंस है, ठीक है। चले विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। पहली चीज जो हमने पढ़ी थी that is in chapter 1, क्या था? Euclid's division lemma. Chapter 1 ये पढ़ा था, उससे पहले मैंने आपको बताया था कि ये जो आपका यूनिट 1 है ना, ये 6 मार्क्स का है। कितने मार्क्स का है? 6 मार्क्स का है। और यूनिट 1 में एक ही चैप्टर है, that is real number. मतलब ये चैप्टर कितने मार्क्स का हुआ? 6 मार्क्स का। 6 मार्क्स आपके पास होंगे अगर आज आप सारे क्वेश्चंस पास करके जा रहे हो। लिटरली इससे, इससे लेवल थोड़ा ना ज्यादा आना है, यही लेवल रहने वाला एग्जाम का। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फटाफट से। तो हमारा फर्स्ट टॉपिक है Euclid division lemma, super duper easy. पहली चीज आपने इसको लर्न करने की स्टेटमेंट आपको आनी चाहिए, इसको लाइटली नहीं लेना कि स्टेटमेंट कहाँ पूछी जाएगी, स्टेटमेंट आपको लर्न होनी चाहिए। क्या कहते हैं स्टेटमेंट? बहुत ईजी है। देखो यूक्लिड्स ने क्या बोला कि अगर हम किसी ए को बी से डिवाइड करते हैं तो कुछ क्वेश्चन मिलेगा और कुछ क्या मिलेगा, रिमाइंडर मिलेगा। तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं? A is equals to B Q plus R. मुझे पता आपको आता है, सुपर डुपर इजी है ये चीज, ठीक है। एंड एक कंडीशन दी कि ये जो आर है ना, ये 0 और बी के बीच में होगा। दूसरी चीज, यहाँ पे 0 की साइड इक्वल का साइन आएगा, आर 0 भी हो सकता है, तो यहाँ पे आर 0 और बी के बीच में लाया करता है, लेकिन 0 वाली साइड क्या आएगा, इक्वल का साइन आएगा। This is the Euclid's division lemma, बहुत सिंपल है। और ये ए और बी है क्या? A and B are positive integers, ये पॉजिटिव हो सकते हैं, नेगेटिव नहीं हो सकते। 1 2 3 4 नेगेटिव में हम नहीं लेंगे। दूसरी चीज क्या बोली उन्होंने, दूसरा बोला कि ये क्यू एंड आर क्या होंगे, होल नंबर्स होंगे। बहुत सुपर डुपर इजी है, बस आपको ये ध्यान रखना है, dividend is equals to divisor into quotient plus remainder. Easy है ना। अब इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन आया प्रीवियस ईयर में, देखते हैं वो। ये चीज क्लियर है? एक मिनट पॉज करके फटाफट से इसको रिवाइज कर लो, माइंड में बिठा लो कि आपको अच्छे से समझ आ रहा है।
चले आगे। तो क्वेश्चन क्या आया था? Euclid's division lemma states that for two positive integers a and b, दो एग्जिस्ट करते हैं integers q and r such that a is equals to b q plus r। हमें कंडीशन बतानी है r पे क्या है। R पे देखो, आप जिसने स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ी सिर्फ उसको ही समझ आएगा, नहीं तो सारे ऑप्शन उसको एक जैसे लगने वाले जिसने स्टेटमेंट ना पढ़ी हो। आप देखो इसमें ऑप्शन कौन सा सही है, जल्दी से बता दो। That is option C. I know आपने पहले ही बता दिया, तो लगा लो अपना वन मार्क नोटबुक पे अगर आपने ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन ठीक बता दिया। क्लियर है चीज? मतलब आपने किसी चीज को लाइटली लेना, एक स्टेटमेंट से भी देखो क्वेश्चन बना हुआ है। नेक्स्ट चलते हैं यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम। ये क्या कहता है? इसने कहा था कि हम क्या करेंगे, एचसीएफ निकाल पाएंगे with the help of division. हमने कहा अच्छा, कहता हाँ, वो कैसे? वो हमने ये सोचा कि हम तब तक डिवाइड करते जाएंगे जब तक रिमाइंडर जीरो ना आए। हमने डिवाइड करना सीखा था, अभी हम आगे करेंगे भी। और जो लास्ट हमारा यहाँ पे बनता था वो क्या होता था, एचसीएफ होता था। कुछ याद आया? नहीं? क्वेश्चन करते हैं, अभी याद आ जाएगा। Using Euclid's algorithm, find the HCF of 272 and 1032. एक ध्यान रखना बात का, ये नहीं फटाफट में क्या करो, पहला नंबर अंदर लिख दिया और दूसरा नंबर बाहर लिख दिया, नहीं, आपको हमेशा बड़ा नंबर कहाँ लिखना है, अंदर लिखना है, छोटा नंबर बाहर लिखना है। तो वही करते हैं, या हम करेंगे दैट विल बी यहाँ पे 1032 अंदर एंड 272 बाहर, राइट। अब ध्यान से देखना, 272 3 पे करें चेक एक बार, 272 3 दा दैट विल बी 6, 7 3 दा 21, 3 2 दा 6 और 2 8, 816। अगर आप इसमें आगे करोगे ना 4 पे, ये बड़ा नंबर आएगा, तो 3 पे चेक कर लिया, दैट विल बी 816, 12 में से 6 गए 6, आप अपने आप माइनस कर सकते हो, 2 में से 1 गए 1, 10 में से 8 गए 2। अभी भी रिमाइंडर 0 नहीं आया। अगर रिमाइंडर 0 नहीं आता तो हम आगे डिवाइड करते हैं, मैं इसको आगे डिवाइड कर रही हूँ। अब डिवाइड जब करते हैं ना, जिससे पहले डिवाइड किया था वो अंदर जाता है, ये चीज क्लियर है। 216 1 पे ही चला जाएगा, 216, 12 में से 6 गए 6, 5 में सॉरी 6 में से 1 गए 5, अभी भी रिमाइंडर 0 नहीं है। फिर से इसको डिवाइड करेंगे, अंदर क्या डालेंगे इसको, दैट विल बी 216। बताओ 2020 का क्वेश्चन है, अब भी आया था, ठीक है। आप 56 पे है, दैट विल आप चेक कर लो, 56 3 दा 6 3 दा दैट विल बी 18, 5 3 दा 15 और 1 16, 168, 56 4 दा 24, 5 4 दा 20, 22, ये तो बड़ा आ रहा है, तो हमें कहाँ जाना है, 3 पर ही जाना है, दैट इज 168, 16 में से 8 गए 8। अगर आप एंजॉय करोगे ना maths को, आपके आंसर्स भी अच्छे से आएंगे। इसको ऐसे मत समझो क्वेश्चन करना पड़ रहा है, एंजॉय करो, आराम से क्वेश्चंस करो। जब कंसेप्ट वाली क्लास आती है उसको अच्छे से समझा करो।
यहाँ पे आया दैट विल बी यहाँ क्या बन जाएगा जीरो, यहाँ पे टेन सिक्स गए फोर, दैट इज फोर्टी एट। ना अभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं आया, फिर से ले लेते हैं, डिवाइड कर लेते हैं। अब किसको अंदर डालेंगे, इसको फिफ्टी सिक्स को, ये तो वन पे जाएगा, दैट विल बी फोर्टी एट। ये बचेगा मेरे पास सिक्सटीन में से एट गए एट, या फिर आपको माइनस कर लो फिफ्टी सिक्स माइनस फोर्टी एट, ठीक है। अभी भी रिमाइंडर जीरो नहीं, फिर से डिवाइड करेंगे, अंदर कौन जाएगा अब, that is forty eight and eight six था फोर्टी एट होता है, ये मेरा रिमाइंडर जीरो बन गया। अब जल्दबाजी में क्या गलती कर सकते हो आप, आप कहोगे ये एचसीएफ है, नहीं नहीं नहीं, जो जिससे आपका लास्ट में डिवाइड होता है ना ये एचसीएफ होता है, एचसीएफ इज एट। जो क्वेश्चन आता है वो नहीं होता जिससे आप एंड में डिवाइड किया, एंड में किससे डिवाइड किया, एट से, तो एचसीएफ इज एट। तो इसका आंसर क्या है, एट है। बताओ ये क्वेश्चन आ रखा था ट्वेंटी ट्वेंटी में, ये रहा इसका सोल्यूशन। देखो आंसर क्या आ रहा है हमारे पास, आंसर इज एट, है ना इजी, बिल्कुल आराम से आपको मतलब क्वेश्चंस बोर्ड के लेवल बता रही हूँ। देखो मिक्स लेवल होता है, कुछ लेवल आपको अच्छा लगेगा, कुछ आपको अपना बनाना पड़ेगा। दैट इज आंसर क्या है एट, हमारा भी एचसीएफ क्या आया है एट आया। क्लियर है चीज। ऐसे यूक्लिड्स के भी क्वेश्चन आते हैं, बच्चों को ज्यादातर लगता है कि यूक्लिड्स के क्वेश्चन नहीं आते, ये ट्वेंटी ट्वेंटी में ही आया हुआ है, ठीक है। आज सारे क्वेश्चन ट्वेंटी ट्वेंटी के ही लाई। नेक्स्ट देखो प्रूव दैट, ये क्वेश्चन ना अभी लास्ट के लिए छोड़ते हैं, क्यों, क्योंकि इसमें ना मुझे आपको ज्यादा समझाना है, तो एंड में करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं, that is fundamental theorem of arithmetic. पहले वो चीजें कर लेते हैं जो आपको अच्छे से आती हैं, फिर हम एंड में उसको आराम से एक्सप्लेन करेंगे। है इजी लेकिन थोड़ा टाइम लेगा, ठीक है। तो next is the fundamental theorem of arithmetic, super duper easy है, ध्यान से समझना। ये कहते हैं every composite number can be expressed as a product of primes. अच्छा, पहले हम कंपोजिट एंड प्राइम ही समझ लेते हैं, फिर स्टेटमेंट पे जाएंगे। कंपोजिट नंबर क्या होता है और प्राइम नंबर क्या होता है। कंपोजिट नंबर वो नंबर होते हैं जो अपने टेबल के अलावा किसी और के टेबल पे भी चले जाते हैं। जैसे मैं बात करूं फोर की, फोर किस किस टेबल पे जाता है, एक तो वन के टेबल पे सारे जाते हैं, टू के टेबल पे जाता है, फोर के टेबल पे जाता है, मतलब फोर के तीन फैक्टर्स हैं, वन टू फोर। तो ये फोर क्या है, एक कंपोजिट नंबर है जिसके फैक्टर वन और खुद के अलावा, देखो वन भी है इसका फैक्टर, फोर भी है, लेकिन उसके अलावा कोई दूसरा नंबर और भी है, that is a composite number. But अगर यही बात मैं थर्टीन की करूं, थर्टीन के कौन से कौन से फैक्टर हैं, थर्टीन वन के टेबल पे जाता है और सिर्फ और सिर्फ थर्टीन के टेबल पे जाता है, वन और थर्टीन सिर्फ दो ही फैक्टर है, ये क्या है, प्राइम नंबर है। कंपोजिट नंबर प्राइम नंबर का डिफरेंस क्लियर है। मैंने बहुत अच्छे से आपको ब्लू से टेबल में लर्न करवाया था एंड अच्छे से दिखा के कि ये देखो ये प्राइम है और ये कंपोजिट है, लर्न नहीं करवाया था, समझाया था। क्लियर है ये चीज। अब कंपोजिट एंड प्राइम में कोई दिक्कत तो नहीं है, टू भी एक प्राइम नंबर है, ये सिर्फ वन और टू के टेबल पे जाता है और किसी टेबल पे नहीं जाता। वो कहते हैं हर एक कंपोजिट नंबर को, अच्छा कंपोजिट नंबर मैं फोर उठा लेती हूँ, आप उसे एक्सप्रेस कर सकते हो प्राइम नंबर में। ये तो बात हमें पता है, हम फोर के फैक्टर्स बना सकते हैं, दैट इज टू इंटू टू। तो ये कंपोजिट नंबर को मैंने प्राइम नंबर्स के प्रोडक्ट में लिख दिया, यही फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अर्थमेटिक ने कहा। दूसरी चीज क्या बोली इन्होंने, बोला कि ये जो आपने करा है ना इसको एक्सप्रेस, वो यूनिक होता है। अगर मेरा टू की पावर टू आया है तो आपका भी टू की पावर टू आ रहा होगा, आपके कॉपी में ये नहीं होगा थ्री की पावर टू आएगा। हमारे आंसर्स जब हम उसको एक्सप्रेस करेंगे प्राइम फैक्टर से बिल्कुल सेम आने वाले हैं, बिल्कुल सही टू इंटू टू आया, ठीक है। तीसरी चीज क्या आ गई, सपोज मैं फिफ्टीन के फैक्टर्स बना रही हूँ, थ्री इंटू फाइव आए मेरे फैक्टर्स। अब आप में से कुछ बच्चे अपने कॉपी में फाइव इंटू थ्री भी लिखेंगे, कुछ बच्चे थ्री इंटू फाइव लिखेंगे। आंसर हमारा सेम है थ्री फाइव थ्री फाइव, बट इनके ऑर्डर अलग अलग हो सकते हैं। आपका थ्री इंटू फाइव भी हो सकता है, फाइव इंटू थ्री भी हो सकता है, ठीक है। तो इन्होंने तीन मेन बातें की, फटाफट से डिस्कस कर लेते हैं कि कंपोजिट नंबर्स को हम प्रोडक्ट ऑफ प्राइम्स में लिख देते हैं, और मैंने आपको कंपोजिट नंबर बता दिया, ठीक है। दूसरी चीज इन्होंने क्या कही, दूसरी चीज कही कि यूनिक आंसर आता है। अगर आपका थ्री इंटू फाइव आ रहा है तो मेरा भी थ्री और फाइव आएगा। थर्ड कहा, हाँ ऑर्डर में डिफर, ऑर्डर डिफर हो सकता है, आगे पीछे लिख सकते हैं, लेकिन आंसर्स यूनिक आएगा। तीन चीजें इन्होंने बोली, क्लियर है ये चीज। चले आगे, अब हमारे पास बोर्ड्स में क्वेश्चन क्या आया, ठीक है। ये हमने इससे क्या क्या सीखा था, जो अभी हमने फंडामेंटल थ्योरम सीखी थी, इससे हमने एचसीएफ निकालने सीखे थे, सीखे थे ना, हमने एलसीएम निकालने सीखे थे, और हमने एक रिलेशन किया था कि HCF into LCM product of numbers के इक्वल होता है। क्या सीखा था कि HCF into LCM product of number के इक्वल होता है। मान लो एचसीएफ निकाला आपने ए बी का, एलसीएम निकाला आपने ए बी का, तो अगर आप एचसीएफ इंटू एलसीएम करोगे तो वो ए इंटू बी के ही इक्वल आएगा, ये हमने पढ़ा था। तो इसी से रिलेटेड क्वेश्चन आया वो देखो ट्वेंटी ट्वेंटी में, given that HCF is this, LCM is this, find out this. बहुत इजी है, देखो एचसीएफ कितना दिया हुआ मुझे वन फिफ्टी सिक्स सेवेंटी एट का, दैट इज सेवेंटी एट, और मुझे एलसीएम निकालना है। बताओ एचसीएफ दिया हुआ है, क्या निकालना है, एलसीएम। एचसीएफ इंटू एलसीएम कितना होगा जल्दी से बताओ, दैट विल बी 156 इंटू 78। जिसका आप एचसीएफ एलसीएम निकालते हो, HCF into LCM product of that numbers होता है, राइट। मतलब एचसीएफ कितना दे रखा है 78 into LCM is equal to 156 into 78। HCF की जगह मैंने एचसीएफ की वैल्यू डाल दी, एलसीएम मैं अभी निकाल लूंगी। सो LCM is equals to 156 78। ये इधर क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई। मुझे पता है आप कहोगे कि मैम इसको यहाँ पे डिवाइड कर दो, तो डिवाइड कर दिया, तो 78 से 78 कैंसिल, एलसीएम की वैल्यू क्या आ गई 156। तो इसका कौन सा ऑप्शन आंसर हुआ, that is A option. This is the answer. Clear है चीज, तो ए ऑप्शन इसका आंसर हो गया। ये क्वेश्चन आ रखा था। चलें आगे, देखो यही आंसर है इसका 156।
ठीक है, है ना इजी क्वेश्चंस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 180 can be express as a product of its prime factors. ये आपका होमवर्क क्वेश्चन है जिसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दोगे कि first question, first question mark कर लो इसको जो भी, कि आंसर क्या है इसका, option A B C D. मैं देखूंगी कौन कौन आंसर दे रहा है, किसने अच्छे से ये past year questions किए हैं। ठीक है, दोगे कमेंट सेक्शन में आंसर। चलिए फिर नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट, अच्छा आंसर नहीं दिखाना था मुझे इसका। चलिए फिर the HCF and LCM of this respectively यार, मैंने आपको बोला था कि थ्री थ्री नंबर्स के एचसीएफ और एलसीएम जरूर आते हैं एग्जाम में, तो अभी देखते हैं क्या क्या नंबर दिया हुआ हमें, 12, 21, 15, फटाफट से करते हैं। थ्री सेवन द ट्वेंटी, ओ सॉरी ये तो ट्वेंटी वन ही ट्वेल्व है, three four the twelve, two two the four and two one the two. मुझे पता है आप क्या कहोगे, फटाफट से निकालो। थ्री सेवन द ट्वेंटी वन, मेरे से पहले निकाल लिया ना, जल्दी से करो। थ्री फाइव द फिफ्टीन, फाइव वन द फाइव, तो ट्वेल्व मैंने क्या लिख लिया, that is three into two into two, and यहाँ पे ट्वेंटी वन क्या लिख लिया, थ्री इंटू सेवन, एंड फिफ्टीन क्या लिख लिया, थ्री इंटू फाइव। अब देखो उन्होंने क्या पूछा है, एचसीएफ एंड एलसीएम पूछा है। पहले एचसीएफ निकाल लेते हैं, ऐसा नंबर जो तीनों में है। पहले मैं इसको ऐसे लिख लूं, थ्री इंटू टू का square, three into seven, three into five, ऐसा नंबर जो तीनों में है, दैट इज थ्री। उसकी कौन सी पावर, लोएस्ट पावर। यहाँ पे तीनों में पावर वन है तो लोएस्ट का तो कोई है ही नहीं, थ्री की पावर वन ही लेंगे, तो एचसीएफ इज थ्री की पावर वन, दैट इज थ्री। देखो कितने क्वेश्चन यहाँ पे एचसीएफ है थ्री की power one, that is A and C, मतलब आंसर हमारा ए या सी में से कोई है। चले आगे, अब आगे देखो एलसीएम देखना है हमें। एलसीएम क्या आएगा, ध्यान से देखना। एलसीएम कैसे निकालते हैं, यहाँ पे देखो थ्री की पावर क्या लेंगे, एक तो थ्री फैक्टर है मेरे पास, एक टू फैक्टर है, एक फाइव फैक्टर है, एक सेवन, ये चार फैक्टर्स है मेरे पास। इनकी हाईएस्ट पावर उठाओ, थ्री की हाईएस्ट पावर क्या है वन, टू की हाईएस्ट पावर कितनी है टू, फाइव की हाईएस्ट पावर वन, सेवन की हाईएस्ट पावर वन। पहले फैक्टर्स देख लो कौन से कौन से मेरे प्रोडक्ट में यूज हुए हैं। यहाँ पे टू यूज हुआ, थ्री यूज हुआ, फाइव, सेवन। फिर उनकी जो सबसे बड़ी बड़ी पावर्स थी वो उठाई, या वन थी, टू थी, वही उठाई मैंने। तो three into four that will be five into seven, that will be twelve into thirty five. अब मुझे ये चीज़ पता लग रही है बहुत ईजिली कि ट्वेल्व इंटू थर्टी फाइव करूंगी ना, मेरे पास फोर, अ, वन फोर्टी तो नहीं आने वाला। अगर मैं इन दो नंबर्स को मल्टीप्लाई करूंगी वन फोर्टी तो नहीं आएगा। तो answer is C option, C option मेरा राइट आंसर है। समझ आई चीज, आप कर लेना, फोर ट्वेंटी आएगा। Five to the ten, five one the five six, three to the six, three one the three zero, six और सिक्स क्या आ जाएगा ट्वेल्व। देखो फोर ट्वेंटी आ गया and four twenty is the C option, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आपके फर्स्ट जो आपके पास क्वेश्चंस होते हैं ना जो स्टार्टिंग के, that is of one mark MCQ form, तो ये वहां पे क्वेश्चंस आए हुए थे।
H C F L C M तो आना ही आना है, इसमें मिस्टेक नहीं करनी है। समझ आई ये चीज़, क्लियर है? मैंने हर एक क्वेश्चन का अलग अलग पार्ट बना के बहुत अच्छे से क्लियर किया हुआ है। आप अगर किसी भी क्वेश्चन में दिक्कत आ रही है वो playlist जाके आराम से देखो, बहुत ईजिली देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट देखो फटाफट से, नेक्स्ट देखो इसका आंसर क्या आ रहा है, that is 3 and 420। कौन सा ऑप्शन? C option. नेक्स्ट देखते हैं, that is important, important rule था ये, हमने बहुत अच्छे से किया था। ये रूल क्या था? कहता है कोई अगर प्राइम नंबर पी है वो डिवाइड करता है किसी नंबर के स्क्वायर को। अगर कोई प्राइम किसी नंबर के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो क्या करता है, जल्दी से बता दो, मुझे पता है, आपको पता है कि वो पी, वो प्राइम उस नंबर को भी डिवाइड करेगा। अगर कोई प्राइम किसी के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो उस नंबर को भी जरूर डिवाइड करेगा। देखो कैसे, फॉर एग्जाम्पल प्राइम मैंने क्या ले लिया, 2 ले लिया, ए क्या ले लिया मैंने, 6 ले लिया, ए स्क्वायर क्या ले लिया, 36, है ना। अब देखो क्या पी 36 को डिवाइड करता है, मतलब क्या पी ए स्क्वायर को डिवाइड करता है, बिल्कुल 36 को 2 डिवाइड करता है, आंसर आता है 18। तो वो कहते हैं अगर कोई प्राइम किसी के स्क्वायर को डिवाइड कर गया 36 को, तो वो उसको नंबर को भी डिवाइड करेगा। नंबर क्या है, 6। क्या 2 6 को डिवाइड करता है, बिल्कुल करता है, आंसर 3 आता है। तो क्लियर होगी चीज कि अगर 2 36 को डिवाइड कर रहा है तो 2 6 को भी करता होगा। तो अगर कोई प्राइम नंबर किसी के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो उस नंबर को भी जरूर करेगा। इसका यूज हमने प्रूफ करने में करा था कि रूट टू इरेशनल है, रूट थ्री इरेशनल है, ये सब हमने प्रूफ करने में इसका यूज किया था, ठीक है। नेक्स्ट देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 1.3 एक्सरसाइज विद एग्जांपल्स। इसको तो ऐसे बस अपने माइंड में रख लो, कोई रात को 2 बजे जगा के भी पूछ रहा है ना कि ये वाला तुम्हें क्वेश्चन आता है, प्रूफ कर सकते हो कि रूट टू इरेशनल, आप रात को 2 बजे भी प्रूफ कर पाओ। मतलब इतने अच्छे से आपके माइंड में होना चाहिए, आपको रिवीजन भी ना लेनी पड़े, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है एक्सरसाइज 1.3। क्लियर हो गई चीज। इसमें आपके पास रूट टू इरेशनल है और 2020 में जो रिपीट हो रखा है that is root three irrational proof करने का हो रखा है। तो अच्छे से करना, ये चीजें सिंपल है बहुत, मैंने बहुत अच्छे से आपको ये चीजें एक्सप्लेन ऑलरेडी की हुई हैं, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं आज, हम past year questions कर रहे हैं, तो हम past year questions पे चलते हैं। देखो क्या क्वेश्चन आया हुआ है, show that 5 plus two root seven is irrational number where root seven is given to be rational. Root seven irrational दे दिया, ये आपको 3 मार्क्स में आ रखा था क्वेश्चन, उन्होंने रूट सेवन इरेशनल दे रखा है, हमें सिर्फ 5 प्लस टू रूट सेवन को करना है। बहुत ईजी है। हम क्या करते हैं हमेशा उल्टा मान के चलते हैं, जिद्दी बच्चे हम। Let 5 plus two root seven is a rational number. अच्छा रैशनल नंबर है तो किस फॉर्म का होगा, पी बाई क्यू। तो therefore 5 plus two root seven is equals to P by Q Where P and Q are क्या होते हैं जल्दी से बता दो, अब तो आपको लर्न है, coprime and Q not equal to zero. जहां पे P और Q कोप्राइम है, मतलब ये सिंप्लीफाइड फॉर्म है। थ्री बाई सिक्स है, अब इसको कट करके क्या लिख सकती हूँ, वन बाई टू। ये थ्री बाई सिक्स कोप्राइम नहीं थे क्योंकि मैंने कट कर पा रही थी, वन बाई टू कोप्राइम है क्योंकि मैंने आगे कट नहीं कर सकती। ये किसी भी एक टेबल पे नहीं जाएंगे, मतलब वन और टू कोई ऐसा टेबल है जहां ये चले जाए एक्सेप्ट वन, नहीं ना, तो कोप्राइम ये होते हैं। एच सी एफ वन होता है, किसी सेम नंबर से डिवाइड नहीं होते, किसी सेम नंबर पे टेबल पे नहीं जाते, ठीक है। चलिए आगे देखो, अब क्या करेंगे हम, ध्यान से देखना, जो रूट में होता है सिर्फ उसको लेफ्ट हैंड साइड रखना है, बाकी सबको राइट हैंड साइड ले जाओ। That will be two root seven is equals to P by Q minus five. Now ये टू भी नहीं चाहिए मुझे, रूट सेवन अकेला चाहिए, तो root seven is equals to P by two Q minus five by two, सबके नीचे जाके चला गया ये, ठीक है। आप देखो ये root seven is equals to two Q, इसका एलसीएम आएगा, इसके पास टू क्यू है, इसको कुछ नहीं करना, ये ऊपर पी ही रहेगा। इसके पास टू है, क्यू नहीं है, ऊपर क्यू दे दो, तो root seven P minus five Q upon two Q आ गया। ये कौन सी फॉर्म हुई, ये न्यूमिरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फॉर्म हुई। तो जब भी हम किसी नंबर को न्यूमिरेटर अपॉन डिनोमिनेटर फॉर्म लिखते हैं तो वो हमेशा क्या होता है, रैशनल होता है। इसका मतलब रूट सेवन अगर इनके इक्वल है तो ये इम्प्लाई कर देगा कि रूट सेवन क्या है, रैशनल नंबर है। जब भी किसी भी नंबर को हम न्यूमिरेटर अपॉन डिनोमिनेटर के इक्वल लिखते हैं वो रैशनल होता है। तभी तो हमने फाइव प्लस टू रूट सेवन को पी बाई क्यू फॉर्म क्यों लिखा, क्योंकि हम मान के चल रहे हैं वो रैशनल है। तो यहाँ पे रूट सेवन भी तो किसी पी बाई क्यू फॉर्म आ रहा है ना, कोई न्यूमिरेटर अपॉन डिनोमिनेटर आ रहा है, इसका मतलब रूट सेवन क्या हुआ, रैशनल नंबर। लेकिन रूट सेवन तो रैशनल होता नहीं, रूट सेवन क्या होता है, इरैशनल नंबर होता है, और उन्होंने दिया भी हुआ है रूट सेवन तो इरैशनल है और हम कह रहे हैं रूट सेवन रैशनल है, विच इज अ कॉन्ट्राडिक्शन। ये तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। कॉन्ट्राडिक्शन क्यों आई, क्योंकि हम मान के चले थे five plus two root seven rational number है, तो आप लिखोगे which is a contradiction, therefore our supposition is wrong, हमारी सपोजिशन रॉन्ग है, ठीक है, पूरा लिखोगे। हेंस, हेंस लिख लो, hence five plus two root seven is irrational. ये क्या है, ये इरैशनल है। बस ऐसे क्वेश्चन करना है। बहुत ईजिली मैंने एक एक पॉइंट आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है जब हमने प्रूफ ऑफ इरैशनैलिटी किए थे, ठीक है। देखो जब आप हमेशा सोचना वन शॉट वीडियो या फिर जब हम पार्ट्स में पढ़ते हैं उसमें क्या डिफरेंस है, पार्ट्स में आपको हर एक चीज़ वेल एक्सप्लेन की जाती है विद कंसेप्ट, उसमें क्वेश्चंस कराने की जल्दी नहीं होती, अच्छे से एक्सप्लेन की जाती है। तो आप वीडियोस देखोगे आपको बहुत अच्छे से क्लियर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
ये रहा इसका प्रूफ जो मैंने आपको करवा दिया। Now next is prove that root three is an irrational number. मैं ये पूरा प्रूफ करवाने लगी हूँ, पूरा आराम से। अगर आपको आता है फटाफट से करो, आता है तो भी प्रॉपर लिखना, ये नहीं रफली काम करो, नहीं, प्रॉपर मेरे साथ साथ लिखना, ठीक है। प्रूफ करना है रूट थ्री रैशनल है, हम क्या मान के चलते हैं, उल्टा। Let root three is a rational number, मान के चल रहे हैं ये क्या है, ये एक रैशनल नंबर है। अगर ये रैशनल नंबर है तो रूट थ्री क्या होगा, p by q form, वहां पे where p and q are coprime, very good. And आगे क्या लिखेंगे, q not equal to zero. And मुझे पता है आप लोगों ने मेरे से पहले लिख लिया। चलिए आगे, अब क्या रूट हमें पसंद नहीं, हम क्या करने वाले हैं, स्क्वेयरिंग करेंगे, स्क्वेयरिंग बोथ साइड। तो रूट थ्री का square is equals to p by q का स्क्वायर, ये स्क्वायर से root cancel, three is equals to p square by q square. आप क्या करते हैं, cross multiply, so three q square is equals to p square, इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर वन। स्माइल, स्माइल के साथ हमने इसको इक्वेशन नंबर वन दे दिया। क्लियर हुई ये चीज, बहुत सिंपल है। स्क्वेयरिंग करने के बाद हमेशा क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपने इक्वेशन नंबर वन देना होता है इसको। नाउ आगे देखो, अब क्या करना है, मेरे पास three q square equal to p square आया था, इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन दे दिया। यहाँ से क्यू स्क्वायर क्या आएगा, पी स्क्वायर बाय थ्री, मतलब three divides p square. Three divide कर रहा है पी स्क्वायर को, कोई प्राइम नंबर किसी के स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो थ्री डिवाइड्स पी ऑल्सो। अगर कोई प्राइम नंबर किसी के स्क्वायर को डिवाइड करता है तो वो उस नंबर को भी डिवाइड करेगा, तो थ्री पी को भी डिवाइड करेगा, राइट। अब इसके बाद क्या करेंगे, अगर थ्री पी को डिवाइड कर रहा है, मान लो आपके पास सिक्स है, अगर उसे थ्री डिवाइड कर रहा है, कोई आंसर तो आएगा ना टू, तो अगर थ्री पी को डिवाइड कर रहा है तो कोई आंसर आएगा, तो हम लिखेंगे p by three equal to r, तो p is equals to three r. अब हमने क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, इसके बाद क्या कर सकते हैं, कुछ है नहीं करने को, तो स्क्वेयरिंग कर लेते हैं। Squaring both side equal to p square is equals to nine r square. या तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं या फिर हम स्क्वेयरिंग कर रहे होते हैं। नाउ अब आगे देखो, पी स्क्वायर क्या आ गया मेरे पास, नाइन आर स्क्वायर, यहाँ से नाइन है ना मेरे पास, दैट इज, अब इक्वेशन नंबर वन में देखो पी स्क्वायर की वैल्यू क्या है, थ्री क्यू स्क्वायर, मैं डाल रही हूँ यहाँ पे three q square is equals to nine r square. हर एक क्वेश्चन में ये इक्वेशन नंबर वन का यूज होगा, तभी मैं इसे इक्वेशन नंबर वन मेंशन करवाती हूँ। तो फिर जब पी स्क्वायर दोबारा आता है हम यही वैल्यू यहाँ पर डालते हैं, q square is equals to nine by three r square, क्योंकि थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, उधर जाके क्या हो जाएगा divide, that will be three. So q square is equals to three r square, ये हमने यहाँ तक लिख लिया।
अब ये थ्री इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके क्या हो जाएगा, divide. So Q square is equals to three, that is equal to R square. अगर अभी तक आपने पिछला जो मैंने करवाया है इसके प्रूफ्स बहुत सुपर इजी तरीके से एंड आराम से करवाया, तो वो भी आप देख सकते हो, लिंक जो है प्लेलिस्ट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ठीक है। आगे देखो थ्री किसको डिवाइड कर रहा है, क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है। अगर थ्री क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, बाय दैट रिजल्ट जो भी हमने किया था, थ्री क्यू को भी डिवाइड करेगा, क्योंकि अगर कोई प्राइम नंबर किसी के स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो वो उस नंबर को भी डिवाइड करता है। तो यहाँ पे मैं लिख दूं साइड पे, यहीं पे स्पेस बना लेते हैं, दैट थ्री डिवाइड्स क्यू। चलें आगे, अब थ्री पी को भी डिवाइड कर रहा था, थ्री क्यू को भी डिवाइड कर रहा था, मतलब पी और क्यू सेम नंबर से डिवाइड हो रहे हैं, नॉट पॉसिबल। जो को प्राइम होते हैं वो सेम नंबर से डिवाइड हो ही नहीं सकते। It means which is a contradiction. ये आपने कैसे कह दिया कि थ्री पी को भी डिवाइड कर रहा है, थ्री क्यू को भी डिवाइड कर रहा है, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है। इसका मतलब which is contradiction, therefore our supposition is wrong. हमारी सपोजिशन रॉन्ग थी। हमने क्या सपोज क्या किया था जो गलत हो गया? हम मान के चले थे कि रूट थ्री रैशनल है, ये सपोजिशन हमारी रॉन्ग होगी। इसके बाद एक और लाइन लिखनी है, hence root three is an irrational number. Clear होगी चीज, बहुत सुपर इजी वे से कर रहे हैं, आई होप आपको क्लियर है। अगर आपने बाकी पार्ट्स बिल्कुल सीरियल ऑर्डर में देखे हैं तो अब आपको आज ट्वेंटी ट्वेंटी के क्वेश्चंस ऐसे ट्वेंटी ट्वेंटी खेल रहे होंगे आप। चलें आगे, इजी है ना। चलिए फिर जब भी आपको कोई क्लास मिलती है आप उसको मेक श्योर करो कि नेक्स्ट डे की क्लास आने वाली है, उससे पहले पहले मैं वो काम, वो क्लास देख के अच्छे से कंप्लीट कर लूँ अपनी एक्सरसाइज। हर रोज़ नाइन से लेके टेन के बीच में, नाइन ओ क्लॉक से टेन ओ क्लॉक मॉर्निंग में आपको क्लास मिल जाती है न्यू, उससे पहले पहले अपनी वो क्लास जो आपको पहले मिलती है कंप्लीट करके रखा करो, ठीक है। नाउ एक चीज़ और अभी करते हैं इसको स्टार्ट। आप ध्यान से देखो, रूट टू हो गया, root three, root five, root seven and root eleven, जितने भी प्राइम नंबर्स हैं ना उन सब के रूट इरेशनल होते हैं। जितने भी प्राइम नंबर्स हैं उन सब के रूट इरेशनल होते हैं। रूट फोर तो नहीं लिख रही ना मैं यहाँ पे कहीं पे भी, जितने भी प्राइम नंबर उनके रूट इरेशनल होते हैं। चले आगे, ये चीज क्लियर है जो मैंने बताई। चलिए now next is rational numbers and their decimal expansion. Super easy है, देखो ध्यान से। देखो रैशनल नंबर्स क्या होते हैं? रैशनल नंबर में हमारे पास दो टाइप होते हैं, एक टर्मिनेटिंग और एक क्या होता है नॉट टर्मिनेटिंग, ठीक है, non terminating and that is repeating. ये क्या वर्ड्स लिख दिए मैंने, अभी समझाते हूँ। देखो रैशनल नंबर्स क्या होते हैं, P by Q form. For example मेरे पास है टेन बाई फाइव, आप इसको कट करके आंसर क्या दे सकते हो, टू। तो ये जो है that is a terminating rational number कि जिसको हम डिवाइड करके एक सिंपल सा आंसर दे सकते हैं, जैसे मैंने ये टू दे दिया। So this ten by five is terminating. Clear होगी ये चीज। फिर नॉन टर्मिनेटिंग कौन से होते हैं, आप कभी टेन को थ्री से डिवाइड करो, आंसर आएगा three point three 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 three, ये चलता रहेगा, ये कभी रुकेगा नहीं। तो ये क्या हो रहा है, दिस इज नॉन टर्मिनेटिंग। जो चीज कभी रुकती नहीं है that is non terminating. Terminate का मतलब खत्म हो जाना। अगर कट करके आंसर सिंपल सा आ रहा है, मतलब खत्म हो रहा है answer, that is terminating rational number. लेकिन वो चलता जा रहा है, खत्म नहीं हो रहा, जैसे three point three three three, that is non terminating. नहीं खत्म हो रहा तो नॉन टर्मिनेटिंग, खत्म हो रहा है तो टर्मिनेटिंग। एंड रिपीटिंग मतलब पॉइंट के बाद अगर वो खत्म नहीं हो रहा तो कुछ ऐसा आ रहा है जो रिपीट होता जा रहा है, जैसे थ्री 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 थ्री, तो ये भी एक क्या है, रैशनल नंबर, लेकिन नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। ये चीज क्लियर होगी। पर क्या हर नंबर को मुझे डिवाइड करके चेक करना पड़ेगा कि वो टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग है? नहीं ना, क्यों करना पड़ेगा? अब ये सिंपल सी चीज हम डिस्कस करते हैं, उससे हम बिना डिवाइड करे चेक कर सकते हैं कि वो टर्मिनेटिंग है कि नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग। ठीक है, अब एग्जाम्पल देखो, जैसे एग्जाम्पल लेते हैं ट्वेंटी थ्री अपॉन थ्री का स्क्वायर इंटू फाइव का स्क्वायर, ठीक है, और एक एग्जाम्पल लेते हैं ट्वेंटी थ्री अपॉन फाइव का स्क्वायर इंटू टू का स्क्वायर, ठीक है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, जिसके डिनोमिनेटर में फैक्टर्स में आपके पास सिर्फ टू एंड फाइव की ही पावर्स हो वो हमेशा टर्मिनेटिंग होंगे, नहीं तो वो नॉन टर्मिनेटिंग होंगे। क्लियर होगी चीज? अब यहाँ पे थ्री की पावर है और फाइव की पावर है, मैंने कहा था सिर्फ टू एंड फाइव की पावर होनी चाहिए, ये तो थ्री की पावर आ गई, ये तो गड़बड़ है, तो दिस इज नॉन टर्मिनेटिंग। ये बात मेरी समझ आई, ये चीज क्लियर है। अब नीचे देखो, यहाँ पे फाइव और टू की ही पावर है और कोई नंबर है ही नहीं, तो दिस इज टर्मिनेटिंग। ये चीज क्लियर होगी। अगर आपके पास फाइव के अलावा, टू और फाइव के अलावा कोई और नंबर की पावर आ रही है, जैसे थ्री की पावर आ रही है, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होने वाला है। लेकिन अगर सिर्फ डिनोमिनेटर में सिर्फ और सिर्फ फाइव और टू की पावर्स हैं, दैट विल बी टर्मिनेटिंग। ये चीज क्लियर है। आगे चलें, बहुत सुपर इजी है ना। अब आगे देखो, अगर मेरे पास मान लो वन अपॉन सिर्फ टू की पावर आ रही है, तो मैं इसको लिख सकती हूँ ना one upon two into five की पावर जीरो, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है। सिमिलरली अगर सिर्फ वन अपॉन फाइव की पावर आ रही है तो मैं इसे लिख सकती हूँ ना one upon five into two की पावर जीरो। मतलब अगर आपके पास एक नंबर आ रहा है, दूसरा नंबर गायब है, तो आप उसको पावर जीरो बना के लिख सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है, ये अभी भी टर्मिनेटिंग ही है, ठीक है, ये अभी भी टर्मिनेटिंग है। लेकिन अगर इसके साथ कोई थ्री आ जाता या सेवन आ जाता फिर गड़बड़ हो जाती। मुझे सिर्फ और सिर्फ डिनोमिनेटर में टू एंड फाइव चाहिए, अगर उन दोनों में से एक भी है तो मैं दूसरा इंटू पावर जीरो बना के लिख लूंगी, लेकिन कोई तीसरा नंबर मुझे थ्री सेवन इलेवन ये सब फैक्टर्स नहीं चाहिए। अगर सिर्फ टू और फाइव आता है तब वो टर्मिनेटिंग रहते हैं, लेकिन अगर कोई और फैक्टर आ जाता है तो वो नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग बन जाता है।
है ना इजी, क्लियर है? आप करते हैं इसके क्वेश्चंस। क्वेश्चंस में एक एग्जांपल मेरे को और देना है। फॉर एग्जांपल सिक्स बाई फिफ्टीन है, आपको चेक करना है कि ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग repeating है, ठीक है, टर्मिनेटिंग या एनटीआर है, देखते हैं। सिक्स बाई फिफ्टीन है, that will be three to the six, three five the fifteen. आपको चेक करने से पहले यू मस्ट हैव टू क्या करना पड़ेगा आपको कि आपको इन्हें सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। कैसे? मैंने इसको जैसे अगर सेम टेबल पे आ रहा है पहले कट करना पड़ेगा, कर दिया। आप सिर्फ डिनोमिनेटर पे फोकस, डिनोमिनेटर में क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है, कोई और नंबर तो है नहीं। अब मुझे टू चाहिए, मैं इंटू टू की पावर क्या लिख लेती हूँ, जीरो लिख लेती हूँ, इसमें कोई दिक्कत। तो इसके डिनोमिनेटर में फाइव और टू आ गया, तो this is terminating, this is terminating. Clear होगी चीज, इसमें कोई दिक्कत। अब एक चीज और, मान लो वन बाई सिक्स आ जाता, मैं इसको लिखती वन अपॉन सिक्स के फैक्टर्स बनाओ, सिक्स के फैक्टर्स क्या बनेंगे, थ्री इंटू टू, तो अब टू के अलावा थ्री भी है, तो this is non terminating repeating, मतलब ये क्या है, ये एनटीआर है। क्यों? क्योंकि इसमें टू और फाइव के अलावा भी कोई फैक्टर आ रहा है। ये चीज क्लियर है। टू फाइव आएगा तो हम टर्मिनेटिंग कहेंगे, अगर टू फाइव नहीं दे हुए तो हम नॉन टर्मिनेटिंग कह देंगे, बस हम टू फाइव के दीवाने हैं। क्लियर होगी ये चीज, इसमें कोई दिक्कत। repeating भी लिखना है इसमें, repeating मत भूल जाना, वो बताती हूँ क्यों। ये चीज क्लियर होगी। अब एक चीज हो, अगर मान लो आपके पास डिनोमिनेटर में वन अपॉइंट टू की पावर थ्री आ रही है और थ्री की, अ, फाइव की पावर टू आ रही है, ऐसा कुछ बन रहा है डिनोमिनेटर में, तो जब आप इसको डिवाइड करोगे ना, मान लो आंसर आएगा सेवन पॉइंट समथिंग, तो पॉइंट के बाद उतने डिजिट होते हैं जो इनमें से किसकी बड़ी पावर, बड़ी पावर क्या है थ्री, इसमें पक्का पॉइंट के बाद थ्री डिजिट होने वाले हैं। मान लो जीरो पॉइंट इसका आंसर आना है, तो पॉइंट के बाद कितने डिजिट हो गए हम ये भी पता लगा सकते हैं। कैसे? जो टू और फाइव की पावर है ना, उसमें बड़ा नंबर कौन है, मान लो थ्री, तो पॉइंट के बाद आपके पास थ्री डिजिट्स ही होने वाले हैं। इस पावर से, इन पावर से हम ये भी पता लगा सकते हैं कि पॉइंट के बाद कितने डिजिट है। ये बात ध्यान से समझ लो, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आया हुआ है और ये ncert में नहीं, rdsharma में डिस्कस किया हुआ है, मैंने अपनी क्लासेस में भी करवाया है एंड ट्वेंटी ट्वेंटी में भी ये क्वेश्चन आया हुआ है। क्लियर होगी ये चीज, ये बात समझ आई। जो बड़ी पावर है वो जब हम उसका ये पूरा सॉल्व करेंगे ना, आंसर में उतने ही डिजिट आएंगे पॉइंट के बाद जितनी हमारी बड़ी पावर है। मतलब एक टू एक थ्री है, बड़ी पावर कितनी है थ्री, तो पॉइंट के बाद थ्री डिजिट मिलने वाले। क्लियर होगी ये चीज। अब फटाफट से रिवाइज करते हैं। रैशनल नंबर या तो टर्मिनेटिंग होंगे, बहुत बढ़िया, ये बात हमें समझ आ गई, या फिर नॉन टर्मिनेटिंग repeating होंगे जिसको हमने बोला एनटीआर, ठीक है। लेकिन अगर नॉन टर्मिनेटिंग हो और नोट repeating हो, ध्यान से देखो, दो दो नोट आ रहे हैं, दो दो, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन repeating, वो आपके पास इरेशनल्स होते हैं। वो आपके पास क्या होते हैं? इरेशनल्स होते हैं। नॉट टर्मिनेटिंग नॉन repeating, जैसे देखो 4.7321673, कुछ भी लिखती जा रही हूँ मैं, कुछ भी, कुछ रिपीट खत्म भी नहीं हो रहा, कुछ रिपीट भी नहीं हो रहा, मतलब 7 3 2 1 6 3, ये 7 यहाँ रिपीट होने का मतलब ये नहीं 7 रिपीट हो रहा है, या तो 7 7 7 7 ही आता रहता है। ऐसे तो हो सकता है कि बहुत टाइम, मतलब बहुत सारे डिजिट के बाद रिपीट हो रहा है, कोई बात नहीं, लेकिन जैसे यहाँ पे तो 3 3 3 ही आ रहा था, वैसा कुछ नहीं आ रहा। ये हमारे पास क्या होते हैं? इरेशनल होते हैं। जब दो नोट इकट्ठे हो जाते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन repeating, वो इरेशनल्स होते हैं। क्लियर हो गई ये चीज? चलिए अब क्वेश्चंस करते हैं। 2.35 बार इज, ये क्या है? पहले ये बार का मतलब समझो। दैट इज 2.35 35 35 35 चलता जा रहा है, इसका मतलब आप ध्यान से देखो ये चलता जा रहा है, मतलब पक्का ये क्या है? नॉन टर्मिनेटिंग है, है ना, खत्म। देखो बार का मतलब होता है चलता जाना, तो ये चलता जा रहा है, मतलब ये नॉन टर्मिनेटिंग तो पक्का है। अब आगे देखते हैं क्या कुछ रिपीट हो रहा है। 3 5 3 5 3 5, इसको 35 नहीं पढ़ते, पॉइंट के बाद सारे ऐसे अलग अलग डिजिट ही पढ़ते हैं। 3 5 ये रिपीट हो रहा है, 3 5 3 5 3 5, मतलब देखो 3 5 फिर 3 5, तो ये नॉन टर्मिनेटिंग क्या है? repeating है। ये कौन सा नंबर होता है? ये तो रैशनल होता है, एनटीआर है ये तो। देखो non terminating repeating, NTR is rational, और रैशनल देखो ऑप्शन है, that is option number B. तो इंटीजर, इरेशनल, रैशनल, नेचुरल में कौन सा ऑप्शन आएगा? Option number B, that is an rational number. और पेपर में पॉइंट बी बार देख के बच्चा फटाफट से इरेशनल पे टिक कराता है, नहीं, non terminating NTR, NTR is rational number. देखो इसका आंसर क्या है? That is option number B. Clear होगी चीज? आगे चलते हैं। Next is the decimal expansion will terminate after how many places of decimal, कि पॉइंट के बाद कितने डिजिट आएंगे, कितने डिजिट। आप देखो 23/2 की पावर 5 इंटू 5 की पावर 2, इसमें बड़ी पावर कौन सी? नीचे देखो पावर 5, ये देखो एक पावर 2 है, एक पावर 5 है, कौन सी बड़ी पावर है? पावर 5 बड़ी है। तो पॉइंट के बाद जब इसका मैं सोल्यूशन निकालूं, कुछ भी सोल्यूशन है, मान लो 7 पॉइंट समथिंग आ रहा है, पॉइंट के बाद पक्का 5 डिजिट आएंगे, क्योंकि इन पावर में बड़ी पावर 5 है। तो इसका आंसर ये पूछा है द डेसिमल एक्सपेंशन की जब आप इसको डिवाइड करोगे ये खत्म होगा कितने डिजिट्स के बाद, जो हम पॉइंट्स के बाद लिखेंगे, पॉइंट्स का मतलब कितने डिजिट आएंगे, will terminate after how many places of decimal, कितने यहाँ प्लेसेस ऑफ डेसिमल मतलब कितने यहाँ पे डिजिट्स आएंगे कि ये खत्म होगा। ये हमेशा पावर से पता लगता है। जो बड़ी पावर, जैसे 2 और 5 की पावर चल रही है, उसमें से बड़ी पावर क्या है? 5, तो ये 5 प्लेसेस के बाद खत्म होगा। क्लियर है चीज? ये आर डी शर्मा से मैंने आपको क्लासेस में करवाया था। टेंथ में कंसेप्ट स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है, ना कि आपको ये याद होना कि ये क्वेश्चन इस पेज पे यहाँ पर है, ये क्वेश्चन ऐसे करना है। वो 5 का 3 हुआ ना आपका, 1 2 का 4 हो जाना है फिर पेपर में।
कंसेप्ट पे ध्यान रखो, कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग करो, ठीक है। So this is all about, हाँ देखो आंसर क्या आ रहा है, 5 आ रहा है। अब चलते हैं आगे, क्लास खत्म नहीं हुई, एक क्वेश्चन रहता है हमारा, वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। देखो आपको ना कंसेप्ट स्ट्रॉन्ग करने के लिए प्रीवियस ईयर पे जाना पड़ेगा। क्यों? आप अपने अकॉर्डिंग पढ़ते जा रहे हो, आपको नहीं पता कि उतना पढ़ना आपके लिए सफिशिएंट है कि नहीं है। प्रीवियस ईयर को देख थोड़ी आंखें खुलेंगी, नहीं ये चीज़ें हमें आती है, अगर आपको आती है तो कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा बिल्डअप होगा, आगे के लिए मोटिवेट हो जाओगे। नहीं आती तो अपने पढ़ाई में और जान डालो, थोड़ा सा और टाइम लगाओ। समझ आ गई ये चीज़? चलिए स्टार्ट करते हैं। Prove that one of every three consecutive positive integer is divisible by 3। वो कहते हैं कि मतलब कंसेक्यूटिव, पहले तो कंसेक्यूटिव का मतलब मैं आपको बता देती हूँ, ठीक है। जैसे मान लो कंसेक्यूटिव चाहिए मुझे नंबर, कंसेक्यूटिव का मतलब जो एक साथ आते हैं, जैसे 1 2 3, ये 3 कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स है, ठीक है, ये 3 कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स है। 1 2 3 नेचुरल नंबर है, एक साथ आते हैं। 1 2 के बीच में क्या कोई नेचुरल नंबर है? नहीं है ना, 1 के बाद 2 ही आता है। तो जो एक साथ नंबर आते हैं दैट इज द कंसेक्यूटिव। तो हमें यही दिखाना है कि कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर डिविजिबल होते हैं 3 से। तो हमें यही दिखाना है कि कोई अगर मैं 3 कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर लिखूं, क्या दिखाना है, 3 कंसेक्यूटिव पॉजिटिव इंटीजर लिखूं मैं, तो उसमें से एक तो पक्का डिविजिबल बाय 3 होगा, उन तीनों में से कोई एक डिविजिबल बाय 3 होगा। नहीं समझ आई स्टेटमेंट, कुछ उटपटांग सी लग रही है, अब भी क्लियर करती हूँ। पहली बात तो मुझे क्वेश्चन ये पेपर में देखना पड़ेगा कि chapter 1 का क्वेश्चन है, कैसे माइंड में आएगा। ये तो मैं आपको chapter 1 की रिवीजन करा रही हूँ ना, आप कहोगे मैम chapter 1 का ही है, लेकिन पेपर में आपके माइंड में स्ट्राइक होनी चाहिए। दूसरी चीज, अब chapter 1 में बहुत कुछ पढ़ा, यूक्लिड्स पढ़ा, फंडामेंटल पढ़ा, रूट टू रैशनल पढ़ा, रैशनल्स पढ़े, ये कहाँ से आया क्वेश्चन? मुझे डिविजिबल दिख गया, एंड डिविजिबल तो हमारे यूक्लिड सर ने दिया था, तो ये पक्का यूक्लिड्स का ही क्वेश्चन है, ठीक है। अब डिविजिबल बाय 3 की बात हो रही है, मतलब ये 3 से डिवाइड करने की बात कर रहा है किसी को। अगर मैं ए को 3 से डिवाइड करूं, मुझे कुछ क्वेश्चन मिलेगा, कुछ रिमाइंडर मिलेगा। तो पहले मैं क्या करती हूँ, मैं यूक्लिड्स लेमा ही लगा लेती हूँ। A is equals to three Q plus R, R lies between 0 and 3, क्योंकि ये 3 से डिवाइड कर रहे हैं तो मैंने यहाँ पे देखो b की जगह 3 आएगा ना, यहाँ पे हम देखो b से डिवाइड करते थे तभी तो यहाँ पे क्यू आर आता था, a is equals to B Q plus R लिखते थे। यहाँ पे 3 से डिविजिबल हो रहा है तो b को क्या ले लिया 3, तो a is equals to three Q plus R, R lies between 0 and 3। ये चीज क्लियर है। अभी कंसेक्यूटिव ये सब चीजें भी आपको बताती हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन मुझे पता लग गया divisible Euclid sir, and B को मैं 3 ले रही हूँ। तो पहले शुरू करते हैं वैसे ही, let a be a positive integer ले लेते हैं, let a be a positive integer. B को क्या लेते हैं 3, तो a is equals to three Q plus R, यहाँ पे r lie between 0 and 3, ठीक है। अब आपको पता है जब भी हम ऐसे करते हैं ना हमारे 3 केसेस बनते हैं, क्योंकि r 0 और 3 के बीच में आ रहा है तो r 0 भी हो सकता है, 1 भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है। मतलब a is equals to three Q बनेगा, A is equals to three Q plus one बनेगा and A is equals to three Q plus two. ये मुझे डिविजिबल वर्ड से माइंड में आया कि यूक्लिड सर का कमाल है, और यूक्लिड क्या कहता है, लेमा क्या कहता है, A is equals to B Q plus R. क्योंकि डिविजिबल बाय थ्री था मैंने बी को थ्री ले लिया, इसमें कोई दिक्कत। वहां पे आपको एग्जाम में प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए कि कैसे रिलेट करना है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ही आया हुआ है, मैंने खुद से नहीं बनाया, एग्जाम का ही क्वेश्चन है। नो ए तो आगे मेरे पास तीन, ठीक है। अब बात करते हैं, उसने कहा था कंजिक्यूटिव, किसकी बात, कंजिक्यूटिव की। पहला केस लेते हैं, ए इज इक्वल, अच्छा यहाँ पे मैंने प्रूफ लिख दिया, चलो ठीक है यहीं पे लिखते हैं। फर्स्ट केस लिखते हैं, A is equals to three Q उठाया मैंने, ठीक है। अगर आपको किसी का कंजिक्यूटिव देखना है ना, एक तो वो थ्री क्यू होगा, एक थ्री क्यू प्लस वन होगा, एक थ्री क्यू प्लस टू। ये क्या कह रही हूँ मैं, ध्यान समझो। अगर एक कंजिक्यूटिव आपका वन है फर्स्ट नंबर, तो उसमें दूसरा नंबर क्या होगा, टू। ये कैसे आया, इसमें वन ऐड करके। अगला कंसेक्यूटिव नंबर क्या होगा, थ्री, वो कैसे आया, इसमें टू ऐड करके। कंसेक्यूटिव कैसे निकालते हैं, पहले वो नंबर लिखते हैं, फिर उसमें वन लिखते हैं, फिर इसमें टू लिखते हैं। हम एक एक करके इन तीनों नंबर्स के कंसेक्यूटिव नंबर निकालेंगे और बता देंगे कि हाँ ये थ्री से डिविजिबल है। ये नंबर क्या है, थ्री क्यू आया, थ्री क्यू प्लस वन आया, थ्री क्यू प्लस टू आया। ये तीन कंसेक्यूटिव नंबर आए पहले केस से। आप ध्यान से देखो, ये थ्री से डिवाइड हो सकता है ना, क्योंकि थ्री का मल्टीपल है। थ्री के मल्टीपल का मतलब थ्री इसमें से कॉमन बाहर पड़ा है, जिसमें से जैसे मान लो अगर किसी में से कोई टू कॉमन बाहर पड़ा है तो वो टू से डिवाइड हो सकता है, अगर किसी से थ्री बाहर कॉमन पड़ा है तो वो थ्री से डिवाइड हो सकता है। ये थ्री से एक तरह से बाहर कॉमन पड़ा है तो ये क्या है, ये डिविजिबल बाय थ्री है, डिविजिबल बाय थ्री है। और मुझे ये तो शो करना था कि आपके पास अगर तीन कंसेक्यूटिव नंबर्स हैं उसमें से एक पक्का किससे डिविजिबल होगा, थ्री से। तो मैंने यहाँ पे दिखा दिया, ये मैंने तीन कंसेक्यूटिव नंबर उठाए, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं है, पहला ही किससे डिविजिबल हो गया, थ्री से। तो आप लिखोगे A is equals to three Q, three Q plus one this and three Q is divisible by three. Tension मत लो, इसका स्क्रीनशॉट दे दूंगी, पहले बात समझ लो ध्यान से, बाद में आपके पास आपके पास ये क्लास रहने वाली है, फिर नोट करना। अभी चीजों को समझो, एकदम डरना नहीं, प्रूफ कंप्लीट होने तो आपको अच्छे समझ आ जाएगा क्या क्या है। मैं एक बार रिवाइज भी कराऊंगी, आपको माइंड में ये नहीं रखना कि मैं ncert तैयार कर रहा हूँ, आपको माइंड में रखना मैं ncert के कंसेप्ट तैयार कर रहा हूँ, ठीक है। इसलिए उसमें एक कंसेप्ट है ऐसे क्वेश्चंस का, तो ये भी एग्जाम में आ सकता है। तो ये चीज क्लियर है। अब केस टू उठाते हैं। केस टू क्या उठाऊं मैं, केस टू का मतलब है मैं ये उठाऊंगी कि a is equals to three Q plus one, उसके आगे कंसेक्यूटिव उठाऊंगी। देखो पहला केस समझ आ गया थ्री क्यू वाला, आगे देखो a is equals to three Q plus one, super duper easy है, ध्यान से देखना। अब सेकंड केस लेते हैं, that is three Q plus one. अब इसका अगला नंबर कौन सा होगा, थ्री क्यू प्लस टू, इससे अगला नंबर कौन सा होगा, थ्री क्यू प्लस थ्री। ये तीन नंबर है। अब मुझे दिखाना है इनमें से कोई ना कोई एक डिविजिबल बाय थ्री होगा। इसमें से थ्री कॉमन नहीं आ सकता, नॉट डिविजिबल बाय थ्री। इसमें से थ्री कॉमन नहीं आ सकता, नॉट डिविजिबल बाय थ्री।
इसमें से थ्री कॉमन आ सकता है, that is q plus one. So this is divisible by three. तो ये डिविजिबल है, किससे डिविजिबल है? थ्री से। तो मुझे यही तो दिखाना था कि एक भी डिविजिबल बाय थ्री हो जाए तो बात बन जाएगी। तो इसका भी एक केस डिविजिबल बाय थ्री हो गया, इसका भी एक केस डिविजिबल बाय थ्री हो गया। अब हम जो थर्ड नंबर आया इसके कंसेक्यूटिव उठाएंगे एंड प्रूफ कर देंगे, उसमें भी एक नंबर ऐसा पक्का है जो डिविजिबल बाय थ्री है। Now third case, a is equals to three q plus two, इसके आगे कंसेक्यूटिव बताओ, थ्री क्यू प्लस थ्री, एक एक बढ़ाते जाते हैं, थ्री क्यू प्लस फोर, ये आपके पास तीन कंसेक्यूटिव आ गए। इसमें देखो थ्री कॉमन निकाल सकते हैं, नहीं, तो this is not divisible by three. इसमें से थ्री कॉमन आ सकता है, अंदर बचेगा क्यू प्लस वन, तो it is divisible by three, ये डिविजिबल बाय थ्री है और ये तो फिर चेक करने की जरूरत नहीं है। मतलब क्या है, मैंने यूक्लिड्स लेमा लगाया, ये तीन नंबर क्रिएट हो गए, ठीक है। अब इन एक एक नंबर को उठा के मैंने उनके कंसेक्यूटिव ढूंढे, मतलब बनाए, और उसमें से पक्का एक थ्री से डिविजिबल होता है, मैंने दिखा दिया, उनमें से एक थ्री कॉमन निकाल के मैं शो कर रही थी। समझ आ गई ये चीज़, ये चीज़ क्लियर है। अब आप इस पूरे प्रूफ को आराम से देखना, सुपर डुपर इजी है। यहाँ पे भी यही किया हुआ है, लेकिन इसमें क्या है, यहाँ पे एन एन प्लस वन दिखाए हुए हैं, इसको एन ले लिया, एन प्लस वन ले लिया। आप एन एन प्लस वन को हटा देना, आपको सारा प्रूफ वही मिलने वाला है। बिल्कुल सुपर डुपर ईजी है, ऐसे ही मैंने करवाया। समझ आ गई चीज़, मैंने एन की आपको कंफ्यूजन नहीं दी, आराम आराम से चीज़ें करती गई। आपको कंसेक्यूटिव का मतलब बता दे कि एक एक ऐड करके अगला नंबर मिलता जाएगा, ठीक है। I hope you like this video. Previous year questions check करने बहुत ईजी हैं एंड एक क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क दिया है, उसका मुझे आंसर कमेंट सेक्शन में आपने ज़रूर देना है, ठीक है। और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आपको कैसी लगी क्लास। कल से हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर नंबर टू, बिल्कुल सुपर डुपर एनर्जी के साथ। और 95 प्लस सिर्फ कहने के लिए नहीं है, हम तैयारी कर रहे हैं 95 प्लस की, ठीक है। लेकिन इस 95 प्लस के लिए एक प्रॉमिस आपको मेरे साथ करना है कि आपको रेगुलरली पढ़ना है। ये नहीं एक दिन में तीन क्लासेस देख ली फिर दो दिन छुट्टी, नहीं, रोज एक क्लास देखनी है, रोज नए नए अपने कंसेप्ट बिल्ड करना है। सिर्फ ncert के क्वेश्चन पे टिक नहीं लगाना कि ये मुझे आ गया, कंसेप्ट बिल्ड करना है, ठीक है। I hope you like this video. If you like this video do like, share, comment and subscribe to my channel which is Dream Maths. Thank you so much for watching.